Hello friends, welcome to N R kitchen. आज हम homemade bread बनाएंगे। तो मैंने एक बड़ा बाउल ले लिया है जिसमें हम one fourth cup warm milk, ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा ठंडा भी नहीं, आप उंगली से छू सके ऐसा warm milk, one fourth cup one warm milk ले रही हूँ मैं। उसमें टू टीस्पून हम पहले छोटी टीस्पून इसमें हम शक्कर डाल देंगे और शक्कर थोड़ी सी मेल्ट हो जाए तब तक हम इसको हिलाएंगे। पूरी तरह से मेल्ट ना हो तो भी चलेगा, थोड़ा इसे मिला लीजिए, सिर्फ इसको मिलाना ज़रूरी है और इसको हिलाते रहे। और ये ध्यान रखिए कि दूध थोड़ा वार्म होना चाहिए। ये शक्कर हमारी आधी अंदर घुल चुकी है। अब हम इसमें छोटी टीस्पून यीस्ट डालेंगे। ये मैंने रेडी यीस्ट ली है, Dry Yeast वो ली है। अब इसको भी एक बार मिला लीजिए। देखो यीस्ट डालते ही ये एक्टिव होना शुरू हो गई है। इसको ज़्यादा नहीं हिलाना है, सिर्फ अंदर मिला लीजिए और इसको हम टेन मिनट्स के लिए रेस्ट रखेंगे जिससे ये प्रूविंग हो जाएगी। टेन मिनट्स हो चुके हैं। ये देखिए यीस्ट एक्टिव, ऊपर बबल्स आने शुरू हो गए, या यीस्ट मीन्स एयर यीस्ट active होनी शुरू हो गई है। आप ज़्यादा देर भी इसे मत रखिए वरना ये अंदर ही एक्टिव हो जाएगी और हमारे ब्रेड उतने अच्छे नहीं बनेंगे। अब इसमें हम इसको एक बार हिला लीजिए। अब इसमें हम टू कप्स मेजरमेंट, जो कप से मैंने दूध लिया था वही कप से मैं मैदा ले रही हूँ। सिर्फ इसका अंदर की तरफ ऐसे बंद करते हुए डो बना लेना है। बस देखिए कितना स्मूथ डो बना है हमारा। अब हम इसे फिर से बाउल में रख देंगे। अब उसी बाउल को हम Butter या ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और जो डो बनाया है हमने उस डो को अंदर रख देंगे और उसे किसी भी क्लीन रैप या किचन टॉवल से ढक के एक घंटे तक छोड़ देंगे हम। एक घंटे बाद अभी देखेंगे इसको, तो एक घंटे के लिए इसे किसी भी गर्म जगह पे छोड़ दीजिए। हमारा एक घंटा हो चुका है। अब हम देख लेते हैं कि कैसे प्रूविंग हुई है। देखिए घंटा कहा था लेकिन ये पैंतालीस मिनट्स में ही हो चुकी है। तो देखिए कितना अच्छा सेकंड प्रूविंग भी आ चुकी है। अगर आप कोई भी सीजनिंग करना चाहते हो, जब हम सेकंड प्रूविंग के लिए इसको नीड कर रहे हैं तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और आप भी एक बार ट्राई करिएगा बनाने की, बहुत अच्छे बनते हैं।
अगर रेसिपी पसंद आए आपको तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि रेसिपी कैसी लगी।